Welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ भिंडी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको अच्छा लगे तो इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 500 ग्राम भिंडी ले लिया है, इसे मैंने वॉश कर लिया है। वॉश करके इसे छन्नी में डाल दिया ताकि इसके सारे पानी बाहर निकल जाए। और इस तरह से अब हम दोनों साइड से इसे कट कर लेंगे। छोटे छोटे टुकड़ों में हमें कट करना है। मैं यहाँ सूखी भुर्जी बना रही हूँ, तो इसलिए सूखी भुर्जी के लिए हमें भिंडी को इस तरह से कट करना है। इस तरह से कट करके बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने सारे भिंडी को कट कर लिया है इस तरह से। और अब मैं एक पैन चढ़ा लूँगी और उसे तेज़ फ्लेम पे, फ्लेम को तेज़ कर दे और पूरी तरह से इसे गर्म होने दे। जब ये पूरी तरह से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें oil डालेंगे। मैंने यहाँ पे तीन बड़े चम्मच मस्टर्ड oil का यूज़ किया है। oil डालने के बाद जब ये हमारा गर्म रहे तभी मैं इसमें भिंडी डालूंगी। इससे पहले अगर आप भिंडी डालोगे तो ये हमारा चिपक सकता है। अब मैं यहाँ पे एक हरी मिर्च का यूज़ की हूँ और इसे बीच से इस तरह से चीरा लगा देना है, फिर इसे मैं डाल दी। और अब मैं एक बड़े साइज़ का प्याज ले ली हूँ, इसे भी मैंने कट कर लिया है, इसे भी डाल दूँगी और हल्का रोस्ट करना है। प्याज को पहले ही पूरी तरह से ना पकाए, नहीं तो भिंडी रखने के बाद ये जल जाएगी। अब ये हल्का सा ब्राउन हो चुका है, देखिए मैं इसे रोस्ट कर ली हूँ। और अब मैं यहाँ पे भिंडी डाल दूँगी। देखिए इस तरह से ही प्याज को भुनना है, इतना ही पहले आप प्याज को भुनें, ज़्यादा ना पकाएं प्याज को। फ्लेम को मीडियम कर दें। अब मैं इसमें भिंडी डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने कटे हुए भिंडी डाल दिए हैं। और अब मैं यहाँ पे amchur powder का यूज़ करूँगी। अगर आपके पास amchur powder ना हो तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हो एक चम्मच। यहाँ मैंने amchur powder डाल दिया है। अब मैंने amchur powder का इस्तेमाल इसलिए किया है कि हमारा भिंडी चिपचिपा ना बने और हमारे भिंडी का कलर भी खिला खिला ग्रीन कलर का ही रहे। इसे बिना ढक्कन के ही पकाना है और फ्लेम को लो टू मीडियम पे ही पकाएं, बहुत ही जल्दी बन जाएगी। ये हमने हल्दी पाउडर का यूज़ किया है और यहाँ पे मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लिया है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इसमें और भी और किसी भी मसाले का यूज़ नहीं करना। ये हमारी भिंडी बन कर के तैयार है। मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है। पक चुकी है हमारी भिंडी। इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ या किसी भी चीज़ के साथ आप इसे खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी बनी है। अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, लाइक शेयर करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस कर दें।